सवी की शादी में होंगे दो बड़े धमाके और यहीं पर आएगा सीरियल गोम है किसी के प्यार में मिल जबदस ट्रैक जी हाँ दोस्तों अब शो के अब कमिंग ट्रैक में बाब देखेंगे जहां शो की कहानी में नया ट्विस्ट आ गया है जहां सवी और ईशान की शादी का नया प्रोमो देखने को मिल रहा है जहां सवी ये बोलते हुए नजराती है कि वो अपने परिवार को बचाने के लिए समरुद से शादी करने को तयार है लेकिन वो कभी भी समरुद को अपना पती नहीं मानेगी तो वहीं ईशान साफ साफ कह देता है कि वो इस शादी से इंकार करता है जहां सवी भी कह देगी कि जब आपने मुझे मना किया था कि मैं आपकी परसनल मैटर में नहीं बोल सकती तो आपको भी कोई हक नहीं है मेरे परसनल मैटर में बोलने का तो वहीं देखने को मिलता है कि इन सब ड्रामों से ईशान बुरी तरह से घबरा उटता है क्योंकि सवी की जान को बड़ा खत्रा है जहां पूरे चवान परिवार को अगवा करके और सवी को मजबूर करके समरुद कर रहा है सवी से शादी तो वहीं दूसरी तरफ ईशान अपनी शादी को छोड़ कर पहुसता है सवी के पास ताकि वो सवी को बचा सके उसके परिवार को बचा सके लेकिन वहीं पे पूरा पासा पलट जाएगा अब किस तरीके से होने वाली है बड़ी अन्होनी जो बनेगी आखरी इक्षा और अब इस आखरी इक्षा के चलते हो जाएगी सवी और इशान की शादी तो वहीं दोस्तों शो की कहानी के आगे आने वाले ट्रैक काफी जादा दिल्चस्प और धमाकेदार होने वाले हैं तो बने रही हैं हमारे साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना हुले